जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। Friends, CRPF Head Constable Ministerial, जी हाँ दोस्तों, इसमें एक बिग अपडेट आया हुआ है। वो अपडेट क्या है, यदि आप लोगों का Exam है तो भी आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, यदि आप लोगों का Exam हो चुका है तो भी आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, ठीक है। क्या अपडेट आया है, ये आप लोगों को सिलेक्शन से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, सिलेक्शन से रिलेटेड क्या है कि आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है, ठीक है, अभी जिन लोगों का Exam है तो वो लोग एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, बट जिन लोगों का Exam कंप्लीट हो चुका है वो लोग अब एडमिट कार्ड को नहीं डाउनलोड कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, CRPF ने सभी का एडमिट कार्ड हटा दिया हुआ है जिन लोगों का Exam कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि एडमिट कार्ड आप लोगों के सिलेक्शन से समय आप लोगों से मांगा जाता है, ठीक है, कि आप लोगों का एडमिट कार्ड जो आप लोगों ने Exam दिया हुआ उस एडमिट कार्ड को भी आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होने लगेगा तो उसमें आप लोगों को लेकर जाना होगा। यदि उस समय आप लोगों का ये एडमिट कार्ड जो रिटन Exam का है ये आप लोगों के पास नहीं होता है तो उस कंडीशन में आप लोगों को सिलेक्शन नहीं लेने दिया जाएगा। तो इसीलिए मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि जिनका Exam हुआ है वो लोग भी और जिनका Exam नहीं हुआ है वो लोग भी अपने एडमिट कार्ड को जो है निकाल लेंगे। जिनका तो Exam अभी नहीं हुआ है वो लोग तो एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर लेंगे, डाउनलोड करके सेव करके सुरक्षित उसको रख लेंगे है और साथ साथ प्रिंट आउट को भी अपने पास जरूर रखिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोगों को सिलेक्शन के समय मांगा जाएगा और रहेगा आप लोगों के पास तभी पता चलेगा कि आप लोगों ने Exam दिया हुआ है या फिर नहीं दिया हुआ है। क्योंकि कई कंडीशन ऐसे होते हैं कि आप लोगों का सिलेक्शन हो जाने के बाद भी एडमिट कार्ड नहीं रहता है तो भी आप लोगों को वहाँ से निकाल दिया जाता है, ठीक है। तो आप लोग इस बात का ख्याल रखेंगे हैं और अपने एडमिट कार्ड को सुरक्षित रख लीजिए। आप लोग गूगल ड्राइव में या फिर जो है ईमेल पर कहीं भी आप लोग उसको सेव करके सुरक्षित रख लें हैं, ताकि बाद में आप लोगों को फीचर रेफरेंस में आप लोगों को ये सारी चीज़ें काम आए, ठीक है। यही अपडेट था, मैंने आप लोगों को बता दिया हुआ है। बाकी ये जानकारी आप लोगों को कैसा लगा हमको कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो लोग इस पर ज़्यादा एडमिट कार्ड पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। वो लोग सोचते हैं जो है टाइपिंग के लिए नेक्स्ट हमारा जो है एडमिट कार्ड आएगा तो उसमें मैं एडजस्ट कर लूँगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। आप लोगों का टाइपिंग का एडमिट कार्ड और रिटन Exam का एडमिट कार्ड आप लोगों से मांगा जाता है, तो आप लोग उन सभी एडमिट कार्ड को सुरक्षित रखेंगे, ठीक है। ये उम्मीद आप लोगों को कैसा लगा वीडियो वो कमेंट करके जरूर बताएं हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आप लोगों को CRPF से संबंधित जो भी अपडेट रहेगी वो अपडेट साथ साथ अभी जो Exam चल रहे हैं उनके सारे question पेपर आप लोगों को हमारे इसी चैनल पर मिलती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाकी मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।